हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो देखिए, यहाँ पर मैंने एक ऑनलाइन बैंगल्स मंगाई थी, तो इस तरीके से इसका मुझे कुछ बॉक्स रिसीव हुआ है। लेकिन इसमें जो चूड़ियाँ हैं मुझे वो सारी organize करनी थी। तो अब मुझे लगा कि मैं ये कैसे organize करूँगी, मुझे कोई महंगा बैंगल बॉक्स मंगाना ही होगा। इस तरीके से ये क्रैक हो चुका है, पूरा कार्डबोर्ड का बना हुआ था। और देखिए इस तरीके से मैशअप हो गई हैं सारी चूड़ियाँ।
और आज के टाइम में अगर हम कोई भी बैंगल बॉक्स मंगाते हैं तो वो बहुत ही महंगा आता है, बहुत कॉस्टली आता है, आप लोग जानते हैं अच्छे से। तो देखिए इस तरीके से चूड़ियाँ मैंने काफ़ी ड्रेसिंग में भी लगाई हुई हैं, लेकिन सारी हम नहीं लगा सकते हैं क्योंकि जब भी हम साड़ियाँ खरीदते हैं हम उसकी चूड़ियाँ भी लेते ही हैं। तो देखिए मेरा जो बैंगल बॉक्स था वो पूरी तरह से क्रैक हो चुका था। ये मेरा मार्केट से लिया हुआ एक बैंगल बॉक्स है और ये बहुत ही जल्दी ख़राब हो गया था। आगे से इसका लॉक भी नहीं खुल रहा था। तो देखिए पीछे से ये पूरा टूट चुका था। इस तरीके के जो बैंगल बॉक्स होते हैं वो बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं। देखिए पीछे से इसका पूरा पेपर हट गया था। और अगर हम इस तरीके के बैंगल बॉक्स मंगाएंगे तो वो मार्केट से बहुत महंगे आते हैं। तो मैंने सोचा क्यों मैं मार्केट से मंगाऊँ, मैं घर में ही कुछ ऐसा ट्राई करूँ कि मैं फ्री में अपनी सारी बैंगल्स organize कर सकूँ और घर में ही एक organizer बनाऊँ। तो देखिए ये मुझे एक शादी में मिठाई के डब्बे के लिए मिला था। देखिए इसमें मिठाइयाँ आई थी। ऊपर देखिए पूरा शादी वाला कार्ड जो होता है इस तरीके से इसमें दिया गया है। और आज मैं इसी को ही यूज़ करूँगी और इसे बहुत ही अच्छा मैं एक organizer बनाऊंगी। देखिए ये जो इसमें पेपर लगा हुआ है इसमें पूरी मिठाइयाँ लगी हुई थी, तो यहाँ पर मैं इसका यूज़ करूँगी। तो मैं आपको एक बार दिखाती हूँ। देखिए ये ऊपर से पूरा वेलवेट का है और पीछे से भी बहुत ही अच्छा बना हुआ है, बहुत अच्छी क्वालिटी है इसकी। और हम इसका बहुत ही अच्छा reuse करने वाले हैं। और लॉक भी इसका बहुत अच्छा है। ये बिल्कुल वेलवेट का है ऊपर की साइड से और देखिए बहुत अच्छे से इसका लॉक हो जाता है और ये हम आसानी से खोल भी सकते हैं। तो मैं आपको दिखाना चाहूँगी, देखिए ये किस तरीके से मेरे पास आया था। यहाँ पर जब मैंने इसको ओपन करा ये कुछ इस तरीके से था। इसमें काफ़ी सारी मिठाइयाँ आई थी और आज मैं इस बॉक्स का reuse करूँगी और बहुत ही अच्छा organizer आपके साथ शेयर करूँगी। तो हम इस तरीके के मिठाई के डब्बे जो होते हैं हम उनका बहुत ही अच्छा reuse कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए जो मेरी बैंगल्स हैं, ये जो ऊपर वाला इसका बॉक्स है जो इस पे कवर्ड था, मैं इसको अलग कर लूँगी और मैं इसी का ही यूज़ करूँगी, मैं इसको वेस्ट नहीं करूँगी। तो यहाँ पर जो मेरा organizer जिसका हम बनाएंगे पहले मैं उसका पूरा नाप लूँगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको खोल लिया है, ये ऊपर का पेपर मैं हटा लूँगी और यहाँ पर मैं इसका मेज़रमेंट लूँगी। तो देखिए ये जो इसका कार्डबोर्ड का पूरा अंदर का फिक्स्ड है ये बहुत ही अच्छा बना हुआ है, बहुत हार्ड है। और अब देखिए यहाँ पर जो इसकी चौड़ाई है 15.5 इंच है और जो इसकी छोटी सी लंबाई हम लेंगे 2 इंच लेंगे। तो मैं इसको साइड रख देती हूँ।
और अब देखिए हम अपना कार्डबोर्ड वाला बॉक्स ले लेंगे। सबसे पहले मैं इस पर मार्क करूँगी। देखिए 15.5 इंच पर मैं निशान लगा लूँगी और टू इंच देखिए इस तरीके से इसकी लंबाई रखूँगी और यहाँ पर मैं इसको कट कर लूँगी। जितना मैंने नाप लगाया है उसी के अकॉर्डिंग मैं इसको कट कर लूँगी। और यहाँ पर मैं 15.5 इंच के तीन से चार पीसेस कट कर लूँगी। तो देखिए यहाँ पर मैंने चार पीसेस कट कर लिए हैं। और अब चाहे तो आप इन्हें ऐसे ही यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं इनको एक पेपर ले लूँगी। चाहे तो आप नॉर्मल पेपर लें, लेकिन मैं यहाँ पर कलरफुल पेपर ले रही हूँ। ये दो से तीन रुपये का आसानी से मिल जाता है। तो यहाँ पर मैंने एक पेपर ले लिया है। अब मैं इन जो ये हमने पट्टियाँ कट की हैं, मैं इनको इसमें कवर्ड कर दूँगी चारों तरफ से। ये देखिए इस तरीके से रखते हुए मैं इन सभी को ग्लूगन की हेल्प से यहाँ पर चिपका दूँगी। अगर आपके पास ग्लूगन नहीं है तो आप इनको या तो ऐसे ही छोड़ सकते हैं या फिर आप फेविकोल का भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर चारों अपनी स्ट्रिप्स इसी तरीके से रेडी कर लूँगी। तो यहाँ पर देखिए मेरी एक स्ट्रिप रेडी हो गई है। अब इसी तरीके से मैं अपनी सारी स्ट्रिप्स रेडी कर लूँगी। ट्रस्ट मी गाइज, ये बहुत ही अच्छा हमारा एक बैंगल बॉक्स बनने वाला है। मिठाई के डब्बे से आप महंगा बैंगल बॉक्स बना सकते हैं या फिर इसे अपना एक organizer बना सकते हैं एज ए ज्वेलरी रखने के लिए। तो देखिए यहाँ पर चारों मैंने स्ट्रिप्स रेडी कर ली हैं। अब मैं आपको बताती हूँ कि हमें किस तरीके से लगानी है। तो देखिए यहाँ पर हमने बिल्कुल नाप से कट किया था तो बिल्कुल फिक्स हो गई है इसमें हमारी स्ट्रिप। देखिए अब मैं बैंगल्स रख के इसे बिल्कुल देख लूँगी कि मेरी बैंगल्स कितनी दूरी पर हैं। तो मैं बैंगल्स रख रख कर देखती रहूँगी कि मुझे ये कहाँ पर सेट करनी है। आप चाहे तो इन्हें फिक्स भी कर सकते हो स्ट्रिप्स को, लेकिन मैंने यहाँ पर फिक्स नहीं किया है क्योंकि मैं कभी भी इनको निकाल सकती हूँ और कुछ और भी रख सकती हूँ। तो अभी देखिए मैंने ये पांचों मेरी लाइंस इसमें सेट हो गई हैं, पांच लाइन मेरी आराम से इसमें आ जाएंगी बैंगल्स की। तो यहाँ पर देखिए जो इसका ऊपर वाला हिस्सा है ये थोड़ा मुझे अजीब लग रहा था, तो मैं यहाँ पर भी देखिए 15.5 इंच बाय 15.5 इंच का मैं नाप लिया है और इसी नाप का मैंने एक एक इंच एक्स्ट्रा चारों तरफ से एक पेपर रेडी कर लिया है। देखिए इस तरीके से मैंने 15.5 इंच से एक एक इंच एक्स्ट्रा लिया है और चारों तरफ से फोल्ड कर दिया है जो एक्स्ट्रा था। अब मैं इसे रखते हुए यहाँ पर ग्लू गन की हेल्प से पूरा सेट कर दूँगी। ये देखिए, यहाँ पर मैंने चारों तरफ़ से इसको बिल्कुल सेट कर दिया है। इससे बहुत ही अच्छा लगेगा यहाँ पर ऊपर की साइड हमारा ये साइड। ये देखिए, हमारा पूरा ये पार्ट बिल्कुल सेट हो गया है। अब देखिए, मैं इसमें आपको बैंगल्स लगा कर दिखाती हूँ। मेरी बहुत सारी बैंगल्स इसमें आसानी से आ जाएँगी और देखिए, ये जो बिल्कुल मैशी सी हो गई हैं सारी बैंगल्स तो मैं इनको अच्छे से organize भी कर पाऊँगी। तो इस तरीके का अगर जो organizer मैं मार्केट में लेने जाती तो वो बहुत ही महँगा मिलता 900 से हज़ार रुपये का आराम से मिलता। तो देखिए पूरा बॉक्स मेरा खाली हो गया है, उसके बाद भी मेरी बहुत सारी बैंगल्स इसमें आ जाएँगी। और अब देखिए मैं इसमें और भी आपको बहुत सारी बैंगल्स रख कर दिखाती हूँ। तो देखिए इस तरीके से आप सेट कर लें। और ये देखिए मैंने अच्छे से इसको सेट कर लिया है और सारी बैंगल्स मेरी बहुत आराम से आ गई हैं। मेरा एक बहुत अच्छा बड़े साइज़ का organizer रेडी हो गया है। और ये ऐसा नहीं है कि बहुत ही हल्की क्वालिटी है, इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। अंदर की साइड अलग से इसमें एक कार्डबोर्ड लगा हुआ है। तो देखिए मेरा एक अच्छा वाला बैंगल बॉक्स रेडी हो गया है और मैंने इसमें काफ़ी सारी अपनी बैंगल्स organize कर दी हैं। ऊपर की साइड देखिए इसमें ये एक पार्ट लगा हुआ है तो मैं इसको रिमूव कर दूँगी। तो देखिए पूरा ऊपर से वेलवेट का है और मेरा एक बैंगल बॉक्स बहुत ही अच्छा रेडी हो गया है बिग साइज़ का। दोस्तों आप लोगों को कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना और अगर आप लोगों के पास इस तरीके का कोई बॉक्स है तो आप भी उसका बहुत अच्छा reuse कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिए ये मेरा एक बैंगल बॉक्स है, ये काफ़ी पुराना सा हो गया था। देखिए इस तरीके से ये पूरा निकल गया था और यहाँ पर भी इसका पूरा मिरर का था वो हट गया था। तो मैंने इस पर ट्रांसपेरेंट शीट लगाई हुई है, बिल्कुल क्रैक हो गया था। मैं इस तरीके से बॉक्स में रखती थी अपनी बैंगल्स और पूरा ख़राब हो गया था। तो इसमें ये लगे हुए आए थे बहुत सारे, देखिए। तो मैं इनका यूज़ करूँगी अपना दूसरा बैंगल बॉक्स बनाने में। तो मैं आपको दिखाती हूँ दूसरे मिठाई के डब्बे का मैं क्या यूज़ करने वाली हूँ। तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट आइडिया की तरफ। तो इसको हम साइड रखते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने दूसरा मिठाई का डब्बा ले लिया है। ये भी मुझे एक शादी से रिसीव हुआ था। तो देखिए इस तरीके का इसमें भी एक कार्डबोर्ड का अंदर एक फिक्स है डब्बा। तो यहाँ पर मैंने इस तरीके के ये बैंगल्स रखने वाले स्ट्रिप्स का यूज़ किया है। इसमें बिल्कुल सेट आए हैं ये। अगर बड़े या छोटे हैं आप इनको कट कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसमें काफ़ी सारी बैंगल्स organize कर दिए हैं और बहुत आसानी से देखिए सेट कर लिए हैं। तो इसमें मेरी बहुत सारी बैंगल्स इकट्ठा आ गई हैं। देखिए यहाँ पर मैंने जो मेरा ख़राब बैंगल बॉक्स था मैंने उसी की स्ट्रिप्स निकाल ली हैं और इसमें यूज़ कर ली हैं। तो ये देखिए इस तरीके से इसमें कार्डबोर्ड लगा हुआ है और जो हमारा मिठाई का डब्बा हमें रिसीव हुआ है वो भी पूरा कार्डबोर्ड का बना हुआ है, बिल्कुल सेम है। और मिठाई के डब्बे का बहुत ही अच्छा reuse हमने कर लिया है। ये देखिए बहुत सारी मेरी बैंगल्स इसमें भी आ गई हैं। तो इस तरीके से ये बहुत ही सुंदर लग रहा है। ऊपर की साइड मुझे कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है, ये बहुत ही सुंदर है ऑलरेडी।
और देखिए दोनों साइड इसमें लोग दिए हुए हैं। तो यहाँ पर देखिए दोनों बॉक्सेस मैं आपको दिखाना चाहूँगी। ये देखिए हमारी दोनों बॉक्सेस में अच्छे से बैंगल्स ऑर्गेनाइज हो गई हैं। तो दोस्तों आपको ये आइडिया कैसा लगा? इतने सारे बैंगल्स के लिए अगर हम बैंगल बॉक्स मार्केट से लेने जाएँगे तो आप लोग खुद सोच सकते हो कि कितनी महँगी हमें मिलेंगे। तो अब हम इन्हें घर में ही फ्री में बना सकते हैं, तो पैसे क्यों खर्च करें। तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट आइडिया की तरफ। तो देखिए यहाँ पर मेरी ये सारी लिपस्टिक्स हैं और जब भी मैं इनको इस तरह organizer करती हूँ तो ये बहुत जल्दी गिर जाती हैं या फिर ख़राब होकर इनके ढक्कन खुल जाते हैं। इस तरह देखिए मैशी से हो जाती हैं ये। तो मैं आपको बताना चाहूँगी इसके लिए भी मैं एक मिठाई के डब्बे का यूज़ करूँगी। तो देखिए ये एक मिठाई का डब्बा है, मुझे दिवाली पर रिसीव हुआ था। तो यहाँ पर मैग्नेट के दो बटन्स लगे हुए हैं, इनविजिबल हैं, दिखेंगे नहीं, लेकिन इसमें है मैग्नेट के बटन्स। तो यहाँ पर देखिए मैं अपनी सारी जो मेरी लिपस्टिक्स हैं मैं इसमें organize कर लूँगी। ये देखिए इस तरीके से मेरी सारी लिपस्टिक इसमें organize हो जाएंगी बहुत आराम से। और मैं आपको इसके दो फ़ायदे बताऊंगी कि इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने सारी organize कर ली हैं अपनी लिपस्टिक्स, अपने अकॉर्डिंग आप ज़्यादा कम कर सकते हैं। तो देखिए ये अच्छे से organize कर ली है मैंने। और अब देखिए मैं इसको बंद करके आपको दिखाती हूँ। ये देखिए यहाँ पर मैंने इसको बंद किया और अब मैं इसको उल्टा पुल्टा कर भी लूँगी ना तो भी ये बिल्कुल नहीं खुलेगा, क्योंकि इसमें मैग्नेट बटन्स लगे हुए हैं और वो बहुत हेल्प करते हैं जिससे कि हमारा बॉक्स ना खुले। बिल्कुल ऐसे की ऐसी ही मिलेंगी आपको, थोड़ी सी भी इधर उधर नहीं होंगी क्योंकि इसमें स्पेस ही नहीं है पलटने का। और इसमें लिपस्टिक बहुत ही आराम से हमारी रखी हुई है, बिल्कुल ख़राब नहीं होंगी। देखिए मैंने इसको उल्टा पुल्टा करा फिर भी ये ऐसी की ऐसी हैं। हम इसको एज ए ट्रैवल में भी बहुत ही अच्छे से यूज़ कर सकते हैं बॉक्स को, क्योंकि जब भी हम ट्रैवल में जाते हैं तो हमारा सामान मैशी सा हो जाता है, तो हम इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं इस बॉक्स का। दूसरा आइडिया यही था कि मैं आपको बताना चाहती थी एज ए ट्रैवल में भी हम इसका बहुत ही अच्छा यूज़ कर सकते हैं। आप इसमें काफ़ी सामान अपना organize कर सकते हैं और देखिए बिल्कुल भी उलट पुलट करेंगे तब भी बिल्कुल ठीक रहेगा इसमें हमारा सामान। तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट आइडिया की तरफ। तो यहाँ पर हमारे पास देखिए कुछ हेयर एसेसरीज़ हैं और जब भी हम इनको और सामान के साथ रखते हैं वो बहुत जल्दी इसके नग वगैरह निकल जाते हैं या फिर ये टूट जाते हैं। तो इस तरीके का अगर आपके पास कोई बॉक्स है तो आप उसका बहुत अच्छा reuse कर सकते हैं। अगर हम इसमें देखिए एसेसरीज़ अपनी रखेंगे तो बहुत अच्छे से रहेंगी, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगी और इस बॉक्स का बहुत ही अच्छा हम reuse कर सकते हैं। देखिए ये मुझे दिवाली पर रिसीव हुआ था और इस तरह से अगर हम उलट पलट करेंगे तो भी ये हमारा बहुत अच्छे से हम इसमें अपनी एसेसरीज़ organize कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट आइडिया की तरफ। तो देखिए यहाँ पर भी ये एक मिठाई का डब्बा है, इसमें ये लोक है और ये देखिए, ये बहुत ही अच्छा कार्डबोर्ड का बना हुआ एक बॉक्स है। और यहाँ पर मैंने ट्रांसपेरेंट शीट लगाई क्योंकि अंदर से थोड़ा क्रैक हो गया था तो मैंने इस पर शीट लगाई है ट्रांसपेरेंट, इससे ये बिल्कुल सिक्योर हो गया है। और अब मैं आपको इसका यूज़ बताती हूँ। देखिए, हमारे पास बहुत सारी आर्टिफिशियल ज्वेलरी होती है, बैंगल्स होती हैं, तो हम इस तरीके से देखिए इसमें organize कर सकते हैं। चाहे तो आप इसमें पार्टीशंस बना सकते हैं, लेकिन मैं इसमें बॉक्सेस में मेरा सामान है तो मैं इसी तरीके से इसमें organize कर दूंगी। अपनी सारी बैंगल्स, सारी ज्वेलरी जो भी है मैं इसमें आसानी से रख लूँगी। तो बहुत अच्छा आइडिया है ये मिठाई के डब्बे का, आप reuse कर सकते हैं। तो इसमें मेरा काफ़ी सारा सामान देखिए organize हो गया है और इस डब्बे का बहुत ही अच्छा हमने reuse करा है। तो दोस्तों, आप लोगों को मेरे आज के आइडिया कैसे लगे कमेंट में ज़रूर बताना और कौन सा आइडिया सबसे अच्छा लगा वो भी ज़रूर बताना। और अगर आपके पास मिठाई के इस तरीके के बॉक्स हैं तो आप उनका reuse ज़रूर करें। और प्लीज़ लाइक करना, कमेंट करना और सब्सक्राइब करना और शेयर भी ज़रूर करना ताकि और लोग भी इसका इस्तेमाल करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.